Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies 0 to infinity. आज हम करने वाले हैं Chemical Reaction and Equation में क्वेश्चंस, जो चैप्टर का लास्ट पार्ट का क्वेश्चन है, और उसके बाद हम लोग सिनॉप्सिस भी करेंगे, मतलब जो मेन पॉइंट है चैप्टर का, उस चैप्टर मेन पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे। तो दो तीन क्वेश्चन रह गए हैं, इन चैप्टर क्वेश्चंस हैं ये। क्वेश्चन पहला है, why does copper colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in it। तो आप देखिए, इस क्वेश्चन के लिए जो हम एक एक्टिविटी किए थे कॉपर सल्फेट का, ये एक्टिविटी हम लोग क्लासेस में किए थे अपना, और एक्टिविटी जो था इसमें हमने देखा था कि कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन क्या होता है, चेंज हो जाता है, राइट। तो क्यों चेंज हो जाता है ये क्वेश्चन पूछा जा रहा, और एक्टिविटी ये वाला था, DISPLACEMENT REACTION वाला था। यहाँ पे हम लोगों ने देखा था आयरन नेल को डिप किया जाता था कॉपर में, तो कॉपर का यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट में यहाँ पे जो कलर है ये डिम हो गया। यहाँ पे देखिए कलर क्या हो गया, डिम हो गया, कलर चेंज हो जाता है। तो क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि इस एक्टिविटी में कलर क्यों चेंज हो जाता है कॉपर सल्फेट का। चलिए इसके आंसर को लिखने की कोशिश करते हैं। आंसर क्या होगा कि जो डिस्प्लेसमेंट का रिएक्शन था इसमें हमने क्या किया था, ध्यान से देखिए, आयरन सी here, हमने Fe solid लिया था और इसको ऐड किया था कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में, ये एक्वस सॉल्यूशन था, ठीक है। एक्टिविटी में पूरा डिस्कस किया जा चुका है। और ये जो कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन होता है ना, ये ब्लू कलर का होता है। किस कलर का होता है? ब्लू कलर का, ब्लू सॉल्यूशन होता है। तो मैंने एक्टिविटी में बताया था कि ये ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है। जब ये रिएक्शन होता था, चूंकि आयरन जो है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, reactivity of iron is more as compare to copper, तो अधिक ताकतवर कौन हो गया, आयरन हो गया। तो ये क्या करेगा, कॉपर को कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से निकाल देगा, मतलब डिस्प्लेस कर देगा। सो रिएक्शन क्या हो जाएगा, आयरन डिस्प्लेस करेगा कॉपर को, तो बन जाएगा FeSO4, ये भी एक्वा सॉल्यूशन है, प्लस कॉपर, ये डिस्प्लेस कर दिया। तो ये DISPLACEMENT REACTION का एक एग्जाम्पल है। और ये हो जाता है FeSO4 greenish solution हो जाता है, ग्रीनिश सॉल्यूशन हो जाता है, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। तो ये ग्रीनिश सॉल्यूशन हो गया। तो क्या कहेंगे यहाँ पे, when iron nail is dipped in copper sulphate solution the displacement reaction takes place. Answer में आपको ऐसे लिखना है, the colour of copper sulphate solution fades, colour का क्या हो जाएगा, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का फेड हो जाएगा, due to the formation of light green solution of iron sulphate. तो आपको ये रिएक्शन याद रखना है, रिएक्शन के स्टेटमेंट को आपको लिखना है आंसर में, और ये आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Give an example of double displacement reaction other than one given in activity 1.10। तो हम लोगों ने डबल DISPLACEMENT REACTION के बारे में पढ़ा था एक्टिविटी 1.10 में, तो देख लेते हैं 1.10 में। इसमें हमने देखा था कि Na2SO4 plus BaCl2 का रिएक्शन हमने करवाया था। तो Na क्या है, Ba को डिस्प्लेस कर दिया था और Ba Na को डिस्प्लेस कर दिया था। इस तरह से एक दूसरे को दोनों डिस्प्लेस कर देते हैं। तो इस डबल DISPLACEMENT REACTION के बारे में हमने बहुत डीप चर्चा किया था इस लेक्चर में, तो आप ये वाला लेक्चर जाकर देख सकते हैं। इसका जो है लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और वो सभी स्टूडेंट जो नए ज्वाइन किए हैं या जो पहले से देख रहे हैं वीडियो को, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन को प्रेस कर ले, जिससे कि कोई भी मैं वीडियो बनाऊँ तो उसका आपका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो अब क्वेश्चन में कह रहा है कि इसके अलावा जैसे Na2SO4 BaCl2 का रिएक्शन हुआ, BaSO4 plus NaCl, ये एक तरह का डबल डिस्प्लेसमेंट हो गया। इसके अलावा और भी कोई रिएक्शन है डबल डिस्प्लेसमेंट का, तो देखते हैं कौन कौन सा रिएक्शन है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, पहला रिएक्शन हम लोग लिखते हैं NaOH, sodium hydroxide, ठीक है, एक्वस सॉल्यूशन। कैसे फॉर्मूला लिखा जाता है इसका भी वीडियो मैं बना रखा हूं, तो आप स्टार्टिंग के वीडियो को देखेंगे तो वहां पे how to write a formula of chemical compound इस तरह से टॉपिक है, तो आप वहां पे भी देख सकते हैं। तो आप सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला आसानी वे में लिख सकते हैं। एंड HCl, ठीक है, ये भी एक्वस है। अब ये एक तरह का डबल DISPLACEMENT REACTION है, क्यों? क्योंकि ये बनाता है Na जो है हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देता है, सो हो जाएगा NaCl, और यहाँ पे जो है दूसरा डिस्प्लेसमेंट होगा क्या, OH plus H that is H2O। तो ये डबल डिस्प्लेसमेंट हो गया, right. Sodium hydroxide and hydrochloric acid react to form sodium chloride in water. It is an example of double displacement reaction, right. यहाँ पे हम कहेंगे Na hydrogen को डिस्प्लेस कर दिया, ओके, या फिर हम ये कहेंगे कि HCl Na Cl chlorine जो है Na को डिस्प्लेस कर दिया। तो इस तरह से हम लोगों ने देख लिया, ये Cl नहीं H जो है Na को डिस्प्लेस कर दिया, तो इस तरह से वाटर बन जाएगा। एक और एग्जाम्पल हम लोग देख सकते हैं, राइट, और ये भी एग्जाम्पल बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल है हमारे पास AgNO3, AgNO3, okay, plus NaCl, NaCl, ये बन जाएगा AgNO3 है तो ये हमारा बन जाएगा NaNO3, NaNO3। Sodium जो है सिल्वर को डिस्प्लेस कर दिया, या फिर हम ये कहेंगे सिल्वर जो है सोडियम को डिस्प्लेस कर दिया AgCl। तो ये भी एक अच्छा एग्जाम्पल है किसका, डबल DISPLACEMENT REACTION का। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the substances that are oxidized and the substances that are reduced in the following reaction। यहाँ पे हमें पता करना है कि कौन सा सबस्टांस ऑक्सीडाइज हुआ है और कौन सा सबस्टांस क्या हो गया, रिड्यूस्ड हुआ है। ठीक है, तो ऑक्सीडेशन के बारे में हमने पढ़ा था प्रीवियस क्लास में, रिडक्शन के बारे में पढ़ा था, और थोड़ा सा हम इसका जो है अभी जो मेन पॉइंट है उसको डिस्कस भी करेंगे इस क्वेश्चन के बाद। सो ऑक्सीडेशन is क्या होगा, जैसे ये पहला है, देखिए 4Na, first reaction क्या है, 4 सोडियम प्लस ये O2 है, O2 gas, okay, ये बन जाता है 2Na, ये इस तरह से 2 लिखा हुआ Na2O और ये सॉलिड। अब देखिए ध्यान से, हम लोग क्या कहेंगे कि जो सबस्टांस में ऑक्सीजन ऐड होगा, ठीक है, जिस सबस्टांस में ऑक्सीजन ऐड होगा वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक है, और जिस सबस्टांस से ऑक्सीजन निकल जाता है, रिमूव हो जाता है, वो रिड्यूस हो जाएगा। तो देखिए इस रिएक्शन में सोडियम Na है, इसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ तो सोडियम क्या हो गया, ऑक्सीजन गेन किया, तो हम कहेंगे ऑक्सीजन गेन किया इसलिए सोडियम यहाँ पे सोडियम ऑक्सीडाइज हो गया, ऑक्सीडाइज्ड हो गया, और सोडियम ऑक्सीडाइज हो गया बट ऑक्सीजन क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, ऑक्सीजन का रिडक्शन हो गया, क्या हो गया, रिड्यूस्ड हो गया। Okay, so addition of oxygen is oxidation reaction and removal of oxygen is reduction reaction. Next part है CuO solid plus H2 gas बन जाएगा Cu solid plus H2O। अब यहाँ पे देखिए कॉपर ऑक्साइड से ऑक्सीजन निकल गया, बना क्या, कॉपर, ऑक्सीजन निकल गया तो कॉपर ऑक्साइड क्या हो गया, रिड्यूस्ड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे रिडक्शन। और हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में ऑक्सीजन क्या हो गया, ऐड हो गया, तो हाइड्रोजन का क्या हो गया, यहाँ पे ये रिएक्शन आ जाएगा, हाइड्रोजन का हो जाएगा ऑक्सीडेशन। तो आप सिंपल सा जिसका ऑक्सीडेशन हो गया वो ऑक्सीडाइज्ड हो गया, मतलब हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज्ड हो गया, और जिसका रिडक्शन हुआ, जिसमें से ऑक्सीजन निकल गया वो उसका रिडक्शन हो गया, मतलब क्यूप्रिक ऑक्साइड क्या हो गया, इसका रिडक्शन हो गया तो रिड्यूस हो गया। तो ऑक्सीजन अगर ऐड होता है तो ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन अगर निकलता है किसी केमिकल रिएक्शन से तो वो रिडक्शन हो जाएगा। तो ये तीन क्वेश्चन थे हमारे। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो चैप्टर के एंड में गिवन है। इसमें what you have learn करके टॉपिक, ये टॉपिक दे रखा है, लास्ट पेपर है, लास्ट पेज है ये। इसको एक एक लाइन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहला ए पॉइंट है इसका, a complete chemical equation represent reactant, product and their physical state symbolically. तो हमने ये देखा था कि अगर A plus B reaction करता है, C plus D बनाता है, तो ये A और B क्या हो गया हमारा रिएक्टेंट, ये हमारा हो जाएगा रिएक्टेंट जो रिएक्शन में भाग लेगा, और जो बनेगा that is called product. पहला तो ये हो गया। दूसरा बैलेंस होना चाहिए। तीसरा इसका जो फेज होना चाहिए, अगर सॉलिड है तो सॉलिड लिखेंगे, अगर एक्वस है तो एक्वस लिखेंगे, अगर ये एक्वस है तो एक्वस लिखेंगे, अगर ये सॉलिड है या लिक्विड है जो भी है इसका फेज लिखेंगे। ओके, फेज लिख दिया, बैलेंस हो गया, reaction reactant and product, reaction and product लिख दिया, राइट। और इसके बाद जो कंडीशन होता है एरो के ऊपर, अगर हीट कर रहे हैं तो हीट लिखना है, कूल कर रहे हैं तो कूल लिखना है, या फिर लाइट में रिएक्शन हो रहा है, जैसे कि हमने देखा था AgCl, क्या Ag में रिडक्शन हो जाता है, AgCl precipitate होता है Ag में क्योंकि उसमें लाइट का रिएक्शन होता है, आपने देखा होगा चैप्टर में। तो जब ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग लिख देते हैं तो ये कंप्लीट chemical इक्वेशन हो जाता है, ठीक है। So a complete chemical equation represent reactant, product and their physical state symbolically. Okay, अब दूसरा पार्ट है, दूसरा पार्ट भी हम लोगों ने डिस्कस किया था बहुत अच्छे से। A chemical equation is balanced. कब बैलेंस्ड कहते हैं केमिकल इक्वेशन को? जितने भी रिएक्टेंट में होंगे एलिमेंट का मॉलिक्यूल उतना ही प्रोडक्ट होना चाहिए, प्रोडक्ट में होना चाहिए, ठीक है। So a chemical equation is balanced so that the number of atom of each type involved in chemical reaction are in the same on the reactant and product side of the equation. Equation must always be balanced. तो जो इक्वेशन होना चाहिए वो बैलेंस्ड होना चाहिए। तो सेम टाइप का जो एटम है, अगर रिएक्टेंट में दो सोडियम है तो प्रोडक्ट में भी दो सोडियम का एटम होना चाहिए। तो ये बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन कहलाता है। ओके, अब तीसरा पॉइंट है chemical combination reaction. Combination reaction के बारे में हमने पढ़ा था कि जब दो या दो से अधिक रिएक्टेंट ज्वाइन हो जाता है और ज्वाइन होने के बाद अगर एक नया प्रोडक्ट बनाता है तो उसे हम सिंगल नया प्रोडक्ट बनाता है तो उसे हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल भी हम लोगों ने कॉम्बिनेशन रिएक्शन में देखा था। एज फॉर एग्जाम्पल अभी अभी हमने ये देखा, ये रिएक्शन देखिए कहाँ गया, ये वाला रिएक्शन NaCl, Na this one 4Na plus O2, ठीक है, दो अलग अलग रिएक्टेंट था, कंबाइन करके एक रिएक्शन बनाए, तो ये एक तरह का क्या हो गया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी हो गया। OXIDATION REDUCTION तो है, एक तरह का क्या हो गया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी हो गया। तो आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है कि कुछ एग्जाम्पल दे कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, तो जो हमने लेक्चर में देखा था उसके अलावा ये भी एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। चलिए आगे चलते हैं। Decomposition reaction are opposite to combination reaction. जो decomposition reaction होता है अपोजिट होता है, क्यों? क्योंकि कॉम्बिनेशन रिएक्शन में दो या दो से अधिक रिएक्टेंट जुड़ के एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, बट decomposition reaction में एक प्रोडक्ट या एक रिएक्टेंट जब उसको हीट करेंगे, एक्चुअली ये एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है, मतलब decomposition reaction होने के लिए हीट की ज़रूरत होती है। सो जब हम इसको हीट करेंगे तो एक या दो या दो से अधिक अलग अलग प्रोडक्ट में ये टूट जाएगा। तो इस तरह के रिएक्शन को हम कहते हैं decomposition reaction. So decomposition reaction are opposite to combination reaction. In a decomposition reaction a single substances decomposes to give two or more substances. तो ये भी हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से बहुत डीपली में हमने पढ़ा था अपने लेक्चर में, तो आप प्लीज़ लेक्चर को, प्रीवियस लेक्चर को रिवीजन जरूर कर लें, जिससे कि आपको बहुत कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट है reaction in which heat is given out with the product are called exothermic reaction. जैसे हम लोगों ने देखा था कि अगर हम रेस्पिरेशन करते हैं तो हीट निकलता है, तो एक तरह का एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। तो वैसा रिएक्शन जब रिएक्शन होने के साथ, जब रिएक्शन होता है तो प्रोडक्ट के साथ हीट भी इवॉल्व हो, तो उस तरह के रिएक्शन को हम लोग कहेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इसका एग्जाम्पल अगर हम लोग बैक जाएं लेक्चर में तो आपको मिल जाएगा एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक मिनट, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का एग्जाम्पल, wait a minute, chemical, this is a decomposition reaction. हम लोगों ने हर एक रिएक्शन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। ये देखिए कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ये एक तरह का एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। यहाँ पे देखिए calcium oxide plus hydrogen that is water को ही अगर हम ज्वाइन किए तो हमारा क्या बना, स्लैक्ड लाइम बना था, और इसके साथ साथ हीट भी निकला। तो ये जो हीट निकला जो निकला प्रोडक्ट साइड में, तो इस तरह के हीट निकलने की रिएक्शन को हम कहेंगे कौन सा reaction, combination reaction. I think आपको ये चीज़ क्लियर हो गया और इस चीज़ को हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया, इसलिए रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। हर एक पॉइंट को हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया है। तो जो भी बच्चे अभी तक नहीं देखे हैं वीडियो को, तो उन सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को देखें, जिससे कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। Okay, now reaction in which energy is absorbed, ऐसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होगा उसे हम क्या कहेंगे, एंडोथर्मिक रिएक्शन कहेंगे, ठीक है। और इसका एग्जांपल अभी हमने देखा था डिकम्पोजिशन टाइप का रिएक्शन, क्योंकि हीट करेंगे तभी डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है, टूटता है। तो देखिए यहाँ पे डिकम्पोजिशन रिएक्शन का this is the oxidation reduction, this is सारा है DISPLACEMENT REACTION, और ये हमारा हो गया Decomposition Reaction. देखिए यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया था कि FeSO4 को हीट किया था, क्या किया था, हीट किया था। एग्जाम्पल है यहाँ पे हीट किया था तो फेरिक ऑक्साइड बना था plus SO2 and SO3 gas. तो एक कंपाउंड था, एक कंपाउंड को हीट किया, मतलब एनर्जी गिवन, एनर्जी दिया, तो एक दो या दो से दो तीन प्रोडक्ट अलग अलग बना, तो एक तरह का Decomposition Reaction हुआ, टूटना, जिसको हम लोग कहते हैं टूटना। डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या हो गया, टूट गया। और ये तोड़ने के लिए हमें हीट को देना पड़ा, रिएक्शन में हीट को हीट सप्लाई करना पड़ा। क्योंकि हमने हीट सप्लाई किया है, हीट निकला नहीं है रिएक्शन के दौरान, हीट को सप्लाई किया है, तो हीट सप्लाई करने के कारण इस तरह के रिएक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। आपको ये चीज़ क्लियर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्लास में जब आप हायर क्लास में जाओगे तो यही सब चीज़ निकल निकल के आएगा। अगर आपका बेस क्लियर होगा तो फिर कोई प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं होगा। ओके, आगे चलते हैं। एंडोथर्मिक रिएक्शन हो गया, ये वाला पार्ट हमारा हो गया। आगे देखते हैं, when an element displace another element from its compound a displacement reaction occur. Displacement reaction के बारे में अभी हमने देखा कि एक कंपाउंड अगर एक दो प्रोडक्ट है, और जैसे यहाँ पे हमने देखा था ये वाला रिएक्शन देख लेते हैं, कहाँ गया, this one, ये डबल डिस्प्लेसमेंट का है, this is displacement type. ये आयरन जो है मोर रिएक्टिव है किससे, कॉपर से, तो आयरन कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया तो FeSO4 बन गया। तो एक आयरन जो कि ज़्यादा रिएक्टिव था, कम रिएक्टिव को डिस्प्लेस कर दिया, तो इस तरह के रिएक्शन को हम लोग कहेंगे DISPLACEMENT REACTION. I think आपको क्लियर हो गया होगा ये। इसके बाद है when two different atom और group of atom are exchange in double displacement reaction. अभी अभी हमने देखा था डबल DISPLACEMENT REACTION कि ये ग्रुप एक्सचेंज हो जाता है, Ag रिप्लेस कर दिया किसको, Na को, और Na replace कर दिया Ag को, डबल DISPLACEMENT REACTION हो गया। तो इसको, इस लेक्चर को भी हम लोगों ने देखा था, तो रिवीजन आप करते रहिए, आपको समझ में आता रहेगा। ओके, आगे चलते हैं। Precipitation reaction produces insoluble salt. अब ये प्रिसिपिटेशन रिएक्शन कौन सा है, तो प्रिसिपिटेशन रिएक्शन को भी हम लोगों ने देखा था लेक्चर में, और अभी हम उस लेक्चर को देख लेते हैं। This one the precipitation reaction, ध्यान से देखिए, ये बेरियम सल्फेट जो बना था डबल DISPLACEMENT REACTION में, Na2SO4 plus BaCl2। तो यहाँ पे ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये this one, ये BSO4 है, बेरियम सल्फेट है, जो कि प्रिसिपिटेट हो गया था, ठीक है। तो आपने देखा था कि जब ये रिएक्शन होता तो एक वाइट सब्सटेंस बनता है जो कि इनसॉल्युबल इन वाटर होता है। चूंकि ये वाटर में नहीं घुलता है, इनसॉल्युबल होता है, अघुलनशील होता है, तो ये इनसॉल्युबल सब्सटेंस क्या होता है, नीचे बैठ जाता है। तो जो पेंदी पे बैठने को हम कहते हैं प्रिसिपिटेट कर गया, तो यह एक तरह का प्रिसिपिटेशन रिएक्शन होगा। तो any reaction that produce a precipitate can be called a precipitation reaction, right. तो आपको ये भी चीज़ समझ में आ गया होगा प्रिसिपिटेशन रिएक्शन के बारे में। देखिए यहाँ पे सारा रिवीजन हो रहा है। उसके बाद है प्रिसिपिटेशन रिएक्शन को हम लोगों ने देख लिया। इसके बाद है रिएक्शन ऑल्सो इन्वॉल्व गेन और लॉस ऑफ ऑक्सीजन। अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अगर ऑक्सीजन का गेन होता है तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा, या ऑक्सीजन का लॉस होता है तो रिडक्शन रिएक्शन होगा, ओके। या फिर हाइड्रोजन का लॉस होता है तो रिडक्शन रिएक्शन होगा, ओके। हाइड्रोजन का लॉस होता है तो ऑक्सीजन होगा, ठीक है। तो आप देखिए ऑक्सीडेशन में oxygen, oxidation is the gain of oxygen और लॉस ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। And reduction is loss of oxygen and gain of hydrogen. जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं किसी भी रिएक्शन का तो साथ साथ रिडक्शन भी होता है। तो ये एक ऑक्सीडेशन रिडक्शन के बारे में बताया गया है और यहाँ पे इसका एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा ऑक्सीडेशन रिएक्शन का। देखिए ये कॉपर ऑक्साइड है, इसका रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ किए, हीट किए थे, तो यहाँ पे क्या बना, कॉपर से ऑक्सीजन निकल गया, मतलब कॉपर रिड्यूस हो गया, तो ये एक रिडक्शन रिएक्शन हो गया। और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ऐड हो गया, वाटर बना, तो ये एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गया। Similarly zinc oxide plus carbon में जिंक ऑक्साइड से ऑक्सीजन अगर निकल जाता है, बनता है क्या, जिंक, ऑक्सीजन निकल गया तो ये हमारा क्या बन गया, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गया। और कार्बन में ऑक्सीजन ऐड हो गया तो ये, सॉरी जिंक निकल गया तो ये रिडक्शन रिएक्शन हो गया, और कार्बन में ऑक्सीजन ऐड हो गया तो ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गया। सिमिलरली इस वाले रिएक्शन को देखिए, MnO4 से ऑक्सीजन निकला, MnCl2 बन गया, तो ऑक्सीजन डिस्प्लेस हो गया, निकल गया, तो ये एक रिडक्शन हो गया। अब यहाँ पे देखिए 4HCl से Cl2 बना, तो यहाँ पे हाइड्रोजन रिमूव हो गया, किससे, क्लोरीन से, तो क्लोरीन का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। तो हाइड्रोजन का रिमूवल भी ऑक्सीडेशन कहलाता है, राइट। और हाइड्रोजन का ऐड होना क्या होगा हमारा, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन से, अब इस हाइड्रोजन में देखिए इस हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ऐड हो गया तो क्या बन गया, ऑक्सीजन ऐड हो गया, तो ये एक तरह का ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गया। तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन में हम लोगों ने पूरे अच्छे से इन सभी रिएक्शन को चर्चा किया था, देखा था कि कैसे कैसे ऑक्सीडेशन होता है, कैसे कैसे रिडक्शन होता है। तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। तो आज हम लोगों ने ये इन चैप्टर एक्सरसाइज, हम लोगों ने 3 एक्सरसाइज किया और जो मेन मेन पॉइंट था चैप्टर में उस पॉइंट्स को भी डिस्कस कर लिया। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग केमिकल रिएक्शन जो है एंड इक्वेशन पे जो एक्सरसाइज है इसके क्वेश्चंस को करेंगे, मतलब एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 1 से 5 तक करेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, हिट करें बेल आइकन बटन को, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करता हूं। तो have a nice day, जय हिंद।